Hello friends, my name is Pawan and welcome back to my channel SolidWorks projects. तो आज हम SolidWorks में सीखेंगे कि किसी मॉडल को रेंडर कैसे किया जाता है। तो हमारे पास ये मॉडल है, आज हम इसे रेंडर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो हमें सबसे पहले photo view 360 mode open करना होगा। तो यहाँ पर हम टूल्स में जाएंगे और इस एरो पर क्लिक करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे। यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलेगा एडिन्स। एडिन्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो photo view 360 है यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, एक्टिवेट एडिन्स और स्टार्टअप, यहाँ पर हम दोनों पर क्लिक कर देंगे, ओके। तो यहाँ पर हमारा photo view 360 आ जाएगा और यहाँ पर ये photo view 360 आ जाएगा। और यहाँ पर हमारा render tools में भी हम देख सकते हैं, यहाँ पे हमें ये ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है एडिट अपेयरेंस। एडिट अपेयरेंस में हम इसका कलर चेंज कर सकते हैं, कुछ भी कलर दे सकते हैं। एडिट सीन में हम बैकग्राउंड सीन, ये कुछ भी हम यहाँ पर बैकग्राउंड सीन इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम प्लेन वाइट ही ले लेते हैं। और फिर यहाँ पर एडिट डेकल, डेकल में जो हमने डेकल यूज़ किया हुआ है उसे हम एडिट कर सकते हैं। फिर आता है हमारा इंटीग्रेटेड प्रीव्यू। इंटीग्रेटेड प्रीव्यू में ये इमेज जो है एक 3D image में कन्वर्ट होएगी। तो इंटीग्रेटेड प्रीव्यू हमने ऑन कर दिया है यहाँ पर, और ये इस तरीके से एक कैलकुलेट हो रहा है अभी। ये इस तरीके से हमारी ये एक realestic image में कन्वर्ट हो जाएगी। तो ये इस तरीके से हमारा रियलिस्टिक व्यू क्रिएट होगा। अगर हम इसे थोड़ा सा भी रोटेट करेंगे तो ये फिर से कैलकुलेट होगा, सारा फिर से कैलकुलेट होगा। तो यहाँ से हम इंटीग्रेटेड प्रीव्यू को ऑफ कर देते हैं, तो ये हमारा नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। अब हम एक हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलता है ऑप्शन। ऑप्शन में हम यहाँ पर पूरा इसकी सारी स्पेसिफिकेशन रहती हैं। यहाँ पर हम इसका साइज़ ले सकते हैं, कुछ भी जो हमें साइज़ चाहिए, जो भी हमारा रिक्वायर्ड साइज़ है, और कस्टम साइजिंग भी हम यहाँ पर ले सकते हैं। तो हम यहाँ पर कुछ भी कोई भी साइज़ ले लेते हैं। फिर यहाँ पर हम इमेज फॉर्मेट सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे ये इतने तरह के हमें यहाँ पर इमेज फॉर्मेट देखने के लिए मिलते हैं।
फिर यहाँ पर हमें ब्राउज़ कहाँ पर हमें इमेज को सेव करना है, यहाँ पर हम preview render quality, good, better, maximum, final render quality, gamma, तो गामा हमारा 1.6 ही रखेंगे, इसे छेड़ते नहीं हैं। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ से इसे ओके करेंगे और इसके बाद हमें यहाँ पर प्रीव्यू विंडो देखने के लिए मिलते हैं। जो हमारा फाइनल रेंडर होगा वो किस टाइप का होगा, किस तरीके से हमारा वो फाइनल रेंडर होगा। तो यहाँ पर हम प्रीव्यू विंडो पर क्लिक करेंगे तो हमारी एक विंडो ओपन होगी। ये देखिए इस तरीके की एक विंडो ओपन होगी और यहाँ पर वो कैलकुलेट करेगा सब सारी चीज़ें। तो इस तरीके से यहाँ पर हमें दिखाएगा कि हमारा फाइनल रेंडर प्रोडक्ट कैसा होगा, रेंडर्ड इमेज। अगर हम इसे भी थोड़ा बहुत रोटेट करेंगे तो ये इमेज फिर से कैलकुलेट होगी, तो हम इसे यहाँ से क्लोज़ कर देते हैं। अब इसके बाद हमारा आता है फाइनल रेंडर। जो हमारा फाइनल रेंडर होता है वो कैसे होता है, तो फाइनल रेंडर पर हम क्लिक करेंगे तो हमारी पहले एक विंडो ओपन होगी, इस तरीके से एक विंडो ओपन होगी और फिर इसके बाद एक विंडो और ओपन होगी हमारे यहाँ पर। अब हमारी यहाँ पर एक और विंडो ओपन होगी। ये देखिए इस तरीके से हमारी विंडो ओपन होगी और यहाँ पर हमारी रेंडरिंग स्टार्ट हो चुकी है। जो भी हमारा फाइनल रेंडरिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पर ये हमारा थोड़ा बहुत टाइम लेता है रेंडरिंग में, और जो टाइम हमारा है वो डिपेंड करता है हमारे सिस्टम की स्पेसिफिकेशन पर। तो अब ये हमारा रेंडर कंप्लीट होने वाला है, कुछ ही देर में हमारे रेंडरिंग जो है कंप्लीट हो जाएगी। तो हमारी ये रेंडरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम यहाँ पर सेव इमेज पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर भी हमें इस इमेज को सेव करना है वहाँ पर हम इसे सेव कर लेते हैं। तो हम इसे डेस्कटॉप पर सेव कर लेंगे। हम फाइल का कुछ भी नाम दे देते हैं यहाँ पर।
सेव। फिर यहाँ से हम क्लोज विंडो करेंगे और इसे भी हम यहाँ पर क्लोज कर देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमारी इमेज रेंडर हुई इमेज होगी। ये देखिए ये हमारी बिना रेंडर की हुई इमेज है और ये रेंडर करी हुई इमेज। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thanks for watching.